पलवल कैम्प थाना शित्र में अपने परिवार के सांथ किराई पर रहनी वाली 14 वर्षे किशोरी को डरा धमका कर उसका अपरण कर उसके सांथ जबरन दुशकर्म करने वह उसे गर्बवती करने के बाद उससे भीक मंग माने का मामला कैम्थाना पुलिस ने दर्च कर आरोपी को गिरफतार कर लिया अगर पिडिता किशोरी की माने तो उसको वही किराई पर रहने वाले एक व्यक्ती ने अपने सांथ चलने के लिए कहा लेकिन जब उसने मना किया तो आरोपी ने उसके परिवार को जान से माने की धंकी दी और जिस समय पिडिता दुकान पर सामान लेने के लिए थी उस समय आरोपी पिडिता किशोरी को जबरन अपने सांथ ले गया और कुशली पुर गाओं में किराय के मकान में बंधग बना कर रखने लगा और जबरन दुशकर्म करने लगा जिससे पिडिता गर्बवती हो गई मैं दुकान पर गई थी समान लेने के लिए उसने मेरे को टोचर करा था उसने कहा मेरे से अगर तो मेरे साथ नहीं चलेंगी थे भाई बैनों को और तरुर में पापको ज़न से माय डाली है पिर थे उसने मिरे को कुछ खिला आ प्रमक्राइब योजिए टकाल की जहाँ भीक मांगने जा श्राइब बेजता था और मैंने किसी और पूछा कि यह कौन सी जगाओ है एक स्लीप हुआ है मेरे साथ साथ दोलता था उसने मेरे साथ गलत काम भी किया था कम्री के अंदर बंद करके रखता था मैं तो किसी को भी बताएगे तो किसी से फॉन भी लेगी फॉन भी करेगी घर पर में तर को जांग से माह डाना मैं चाहती हूं कि उस मुझे इंसाफ मिले उस लड़के को बतादी कि आरोपी हितेश पिडिता के परिवार के पास ही किराय पर रहता था जो की 24 सितंबर 2023 को मौका पाकर पिडिता किशोरी को डरा धमका कर अपने साथ अज्यात स्थान पढ़े गया पुलिस और परिवार के लोग लगतार पिडिता किशोरी की तलाश करते रहे लेकिन एक दिन उसके किसी जानकार व्यक्ती ने उसको जानकारी दी कि पिडिता किशोरी निकटवर्ती गाओं कुशलीपूर में देखी गई है जसके बाद पुलिस ने परिवार के स्तांत मिलकर आरोपी हुआ वा पिडिता किशोरी को काबू कर लिया और पिडिता का मेडिकल परिक्षल कराने के बाद उपच्यार के लिए पलवल के नागरिक हस्पताल में दाखिल कराये गया पिडिता की उमर करीब 14 साल है जो नावालिक है और ले जाने वाड़ा प्रोस का ही एक रहने वाड़ा लड़का था जिसको हमने अरेस्ट कर लिया है पिडिता की मेडिकल जांच कराये गए कि मेडिकल जांच के दोना भी पिडिता जो है सिवलोस्टिल पलवल में बरती है उनका इलाज जा रही है और इलाज के दोरान सम्मंदीर जो बलातकार वगारा की धाराये वो हमने उसमें एड की है इस मामली में पलवल कैंप ठाना पुलिस ने गद 24 सितंबर 2023 को पिडिता की पिडिता की तलाज शुरू कर दी थी लेकिन लड़की की बरामकी के बाद पुलिस ने अब इस मामली में पॉस को वा किड्नैपिंग की धाराओं को शामिल करके आरोपी युवक हितेश को गिरफतार का जेल भेच दिया है हर्याना वर्दान के लिए पलवल से समवाद्दाता गुरुदत गर्ग की रिपोर्ग देश वा प्रदेश की खबरों को सबसे पहले देखने के लिए हर्याना वर्दान चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें वा शेयर करें